आज हम सोयाबीन के वड़ी से एक ऐसी रेसिपी बनाएँगे, एक बार बनाएँगे तो बार बार बना के खाएँगे और मेहमान ना तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो यहाँ पर आपने सोयाबीन से बहुत सारी रेसिपी खाई है तो ये रेसिपी बहुत ही यूनिक है और बहुत ही बेस्ट है और हेल्दी भी है। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए देखते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। यहाँ पर देखिए सोयाबीन की वड़ी मैंने एक पॉकेट ली है, इसे पंद्रह मिनट पहले भिगाया था तो यहाँ पर फूलकर इतनी बड़ी हो चुकी है। इसे धोकर हम अच्छे से निचोड़ के हम सब्जी में डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने अपने किचन गार्डन के पालक और हरी प्याज ली है। तो यहाँ पर पालक और प्याज को बहुत अच्छे से धो लिया है। धोकर यहाँ पर मिक्सर पॉट में डाल देंगे। इसमें हरी मिर्चियाँ और हरा धनिया डाल देंगे और यहाँ पर इसका पेस्ट बना लेंगे थोड़ा सा पानी डालकर। और यहाँ पर सोयाबीन के वड़ी को अच्छे से धो लेंगे तीन से चार पानी से। और ये ऐसे झागना निकाल लेना है, निचोड़ लेना है हल्के हाथों से। अब यहाँ पर कढ़ाई में तेल रख दिया है, इसमें डाल देंगे जीरा, अदरक लहसुन का पेस्ट और यहाँ पर इसे बहुत अच्छे से भून लेंगे। मसालों का कच्चापन निकले तक हम भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे पालक और हरी मिर्ची का पेस्ट जो हमने बनाया था ना पहले, वो डाल देंगे। तो यहाँ पर डाल दिया है। अब यहाँ पर इसका तेल सेपरेट होते तक हम भूनेंगे। तो यहाँ पर देखिए बहुत अच्छे से मैंने भुना है इसे। तो यहाँ पर इसका तेल सेपरेट होने लगा है धीरे धीरे। तेल सेपरेट होने के बाद में इसमें टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। एक टमाटर का पेस्ट है ये। तो यहाँ पर टमाटर का पेस्ट डालने के बाद में इसे मिक्स कर लेंगे और बहुत अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पर सभी चीज़ें बहुत अच्छे से भूनने के बाद में इसमें हल्दी और नमक डाल देंगे। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे। तो यहाँ पर सभी मसाले, सभी मतलब पालक वगैरह अच्छे से भुनने के बाद में इसमें डाल देंगे सोयाबीन की वड़ी जो हमने धोकर रखी थी ना पहले से, उसे डाल देंगे और बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। धीमी आंच है गैस की। तो यहाँ पर देखिए सभी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसमें डाल देंगे दूध पर की मलाई, फ्रेश मलाई है ये। तो एक चम्मच डाली है मैंने, तो यहाँ पर डाल दी है और इसे मिक्स कर देंगे। आप इसके जगह पे दही भी डाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए सोयाबीन और पालक की रेसिपी यहाँ पर रेडी है, बहुत ही बढ़िया है। हरा धनिया से गार्निश कर लेंगे। तो यहाँ पर प्लेटिंग कर दी है, बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। इसे आप रोटी के साथ में, चावल के साथ में खा सकते हैं। आपने सोयाबीन की तो बहुत सारी रेसिपी बनाई है, तो इस तरह से सोयाबीन पालक बना के देखिए, बहुत ही बढ़िया लगेंगी और सोयाबीन नहीं खाने वाले वो भी खाने लगेंगे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।